आपको बड़ी खबर बता रहे थे Baba Bageshwar के धाम की ये बड़ी खबर, जहां आपको बता दें अफरा तफरी का माहौल देखने को मिला। ग्रेटर नोएडा से इस वक्त की ये बड़ी खबर, Baba Bageshwar धाम में अफरा तफरी का ये पूरा का पूरा माहौल देखने को मिला, जिसमें 16 लोग घायल हुए हैं। वहीं आपको बता दें कि कई लोगों का यहाँ पर बेहोश भी हुए हैं और करंट लगने की बात भी सामने आ रही है कि कई लोगों को करंट लगा है। हालांकि अगर इस पूरी तैयारियों की बात कर ली जाए तो कई सारी तैयारियां देखने को मिली थी, लेकिन ये भी कहा जा रहा था कि ये पूरा का पूरा जो दरबार है वो हाईटेक दरबार होगा। यहाँ पर बारिश से बचने की बहुत व्यवस्थाएं की जा रही है। यहाँ पर या जो लोगों के ठहरने की व्यवस्था या फिर यहाँ पर जो लोग जुटेंगे उनके लिए उचित व्यवस्था है। लेकिन जो तस्वीरें यहाँ उठ करके सामने आई, क्या ये तस्वीर देख के कहीं से कहीं तक लग रहा है कि व्यवस्था उचित होगी कि इन तस्वीरों की वजह से साफ जाहिर हो रहा है? क्योंकि देखिए, देखने वाली बात है, फिर चाहे बात हम पटना के, इससे पहले पटना में जब दरबार लगा उसकी कर ले, या फिर अन्य जगहों पर जब दरबार लगा तब की कर ले, हर जगह पर इस तरीके से भीड़ उमड़ती हुई नजर आई। तो ऐसे में ग्रेटर नोएडा में जब वहां पर सबसे बड़ा पंडाल लगता है, वहां पर अगर इस तरह की लापरवाही सामने आती है तो ये सवाल तो जरूर उठते हैं कि आखिरकार प्रशासन ने पहले से इंतजाम क्यों नहीं किए, व्यवस्था उस तरह की क्यों नहीं की, इतनी बड़ी लापरवाही के लिए आखिरकार जिम्मेदार है तो है कौन? बाबा के दरबार में ये बवाल हुआ तो हुआ कैसे? सवाल ये भी अहम है। और सवाल ये भी अहम हो जाता है कि आखिरकार बाबा के दरबार में ये भगदड़ मची तो मची कैसे, किन वजहों से ये भगदड़ मची, और प्रशासन ने हालांकि पहले से ये इंतजाम क्यों नहीं किए हुए थे जिसकी वजह से इस तरह की स्थिति जो है वो उत्पन्न हुई है, जिसको लेकर के कई सारे सवाल जो हैं यहाँ उठते नजर आ रहे हैं। और अब इस अफरा तफरी की वजह से सब लोग परेशान हो रहे हैं। और वहीं आपको बता दें कि 16 लोग तो हालांकि ये आंकड़े सामने आए हैं कि घायल हुए हैं, लेकिन इससे ज्यादा लोग जो हैं ये भी बताया जा रहा है कि बेहोश भी हुए हैं, करंट भी लगी है। तो अब इस पूरी अव्यवस्था के पीछे की वजह क्या है? तो ग्रेटर नोएडा के आपको बता दें कि ग्रेटर नोएडा में जैतपुर मेट्रो स्टेशन के समीप ये श्रीमद् भागवत कथा की पूरी ये तस, ये पूरा यहाँ पर लगाया गया था माहौल, जिसमें Baba Bageshwar के पीठाधीश्वर धीरेन्द्र शास्त्री ने दिव्य दरबार लगाए थे। ये दिव्य दरबार में लाखों की संख्या में, देखिए लाखों की संख्या में यहाँ पर लोग पहुंचते हैं। सुबह से ही डेरा डाल करके लोग यहाँ बैठे होते हैं। जैसे ही बा, बागेश्वर बाबा का दिव्य दरबार सजा, लोग अपनी अर्जी लगवाने के लिए काफी आतुर भी दिखते हैं। श्रद्धालुओं की पंडाल के बाहर भीड़ जमा थी। पंडालों में अपेक्षा से अधिक श्रद्धालुओं की भीड़ जमा हो जाने और उमस भरी गर्मी होने की वजह से कई लोग तो पहले ही बेहोश हो गए।
आयोजकों ने उन्हें एंबुलेंस की मदद से नजदीकी अस्पताल में भी भर्ती कराया। अब देखिए, ताजा जानकारी जो सामने आई थी वो ये कि जेम्स प्रबंधन ने बताया था कि अभी चार लोग भर्ती हुए हैं, चारों की स्थिति सामान्य है, प्राथमिक उपचार के बाद छुट्टी दी जाएगी। लेकिन यहाँ पर देखिए, जिस तरीके से उल्लेखनीय चीज सामने आ रही है, जिस तरीके से लोग परेशान यहाँ पर होते नजर आ रहे हैं, करंट लगने की बात सामने आ रही है और इस पूरी अफरा तफरी के बाद आखिरकार सवाल जो उठे वो ये कि किसकी लापरवाही मानी जाए, क्योंकि यहाँ पर देखा जाए जब भी, भी Baba Bageshwar का धाम लगता है, दरबार लगता है, तो लोग अपेक्षा से अधिक ही पहुंचते हैं कि आपने जितनी उम्मीद की है उससे अधिक ही लोग पहुंचेंगे। तो ये जो बयान सामने आ रहे थे पहले से कि तैयारी उचित है, तैयारी उचित है, आखिरकार वो तैयारी कहाँ है? तो दिव्य दरबार से इस तरह की तस्वीर देखिए जब सामने आती है और लोग यहाँ देखिए बेहोश होते हुए नजर आ रहे हैं। ये भीड़ की तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, इतनी भीड़ जिसकी वजह से उमस भरी गर्मी से आधे से ज्यादा लोग ऐसे ही बेहोश हुए। हालांकि हर कोई अपनी अर्जी लगवाने के लिए यहाँ पहुंचा हुआ था, जिस दौरान जिसके बाद इतनी भीड़ की वजह से ये हादसा।